जब हम किचन की बात करते हैं तो सबसे पहले बात आती है गैस की बचत की। जो आखिरी रोटी तवे पर सेकते हैं, तवा गर्म रहता है, थोड़ा थोड़ा रोज जीरा भूनकर उस पर सेक लीजिए और गर्मी आ रही है आपके रायते के लिए भुना हुआ जीरा तैयार है। इस तरह से हमारे गैस की बचत होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आते हैं हम रोटी पर। यदि रोटी मोटे आटे की होगी तो हमारे पचने में सहायक होगी, जो बीमारियाँ होती हैं वो नहीं होंगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से मोटे आटे की रोटी बनाइए और अपने परिवार को और अपने आप को स्वस्थ रखिए। इसके बाद बारी आती है सब्जी की। यदि सब्जी में राई और जीरा दोनों डालने हो तो पहले राई को पॉपअप होने दे, उसके बाद जीरा डालिए। मुझे यहाँ कड़ी बनानी थी, उसके लिए मुझे राई जीरा दोनों डालने थे, उसके बाद ही प्याज और हरी मिर्ची का पेस्ट डाला है। इसके बाद फ्रेंड्स इस तरह से काउंटर टॉप पर पेपर बिछा लीजिए, जो भी सामान होगा वह भी गंदा नहीं होगा और आपका काउंटर टॉप कम गंदा होगा। मसालदानी में अलग अलग चम्मच रखिए ताकि एक मसाले का कलर दूसरे में ना आए। इस तरह से आपकी मसालदानी एकदम से साफ रहेगी। फ्रेंड्स यदि हम आटे का या सूजी का हलवा बनाते हैं तो इतना सेहत के लिए फायदेमंद नहीं होता जितना सत्तू का आटे का। तो इस तरह से सत्तू के आटे का हलवा बनाइए, इसे सेकने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और जो है काजू बादाम भून कर डालिए, जितने कटोरी आटा लेते हैं उसका दुगना पानी ले लेते हैं और बस शक्कर अपने हिसाब से डालिए। इस तरह से सत्तू के आटे का हलवा तैयार है। फ्रेंड्स यदि आप आलू का पराठा बनाते हैं, मसाला बार बार बाहर निकल जाता है, तो इस तरह से आलू की सब्जी बना लीजिए, उसमें सारा मसाला डाल दीजिए और थोड़ी देर उसे पानी सूखने दीजिए। उसके बाद आटे को थोड़ा गट्ठा गूंदना है, इस तरह से इसमें मसाला भर के और फोल्ड करना है। हल्के हाथ से इसे दबाकर पलोथन लगाकर और हल्के हाथ से बेलना है। इस तरह से हमें तवे पर डालना है इस तरफ से। बस इस तरफ से डालने के बाद ये जब ये सिकेगा और जब दूसरी तरफ से पलटेंगे तो इसका जो रंगत देखते ही बनती है, इतना अच्छा लगता है देखने में। सीखने के बाद आप देखेंगे कि आलू के पराठे में से बिल्कुल मसाला बाहर नहीं निकला है और यह एकदम से अच्छे से सिक गया है और खाने में कुरकुरा और मजेदार लगेगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स इसके बाद आती है दाल की बारी। यदि जब हम दाल बनाते हैं कुकर में तो उसके झाग बाहर नहीं निकल पाते हैं। ये जो झाग होते हैं ये एकदम जहर के समान होते हैं, हमारे शरीर को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। तो मिट्टी की जो डेगची होती है उसमें बनाइए दाल और इस तरह से उसका झाग पूरा निकल जाएगा और ये दाल जो होगी आपके सेहत के लिए नुकसानदायक न होकर बहुत ही फायदेमंद होगी। कभी-कभी क्या होता है, घर से बाहर किसी को जल्दी जाना है, हमें खाना बनाना है, तो आप पहले किचन की थोड़ी सी सफाई कर लीजिए। खास करके जो अपना स्टैंड है किचन का उसकी सफाई कर लीजिए, गैस की सफाई कर लीजिए, उसके बाद खाना बनाइए। इससे लक्ष्मी प्रसन्न होती है और हमारे घर में बरकत होती है। यदि हम गंदी किचन में खाना बनाते हैं तो यह हमारे वास्तु दोष के हिसाब से भी नुकसानदायक होता है। कभी भी हमें सूखी सब्जी बनानी हो, पहले लहसुन प्याज हरी मिर्च सबका पेस्ट डाल दीजिए। उसके बाद जो भी सब्जी है वो डालकर और उसमें नमक और हल्दी डाल दीजिए। उसके बाद पकने दीजिए। आखिरी में टमाटर और मिर्ची डालिए, इससे सब्ज़ी जलेगी नहीं और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। मेरा अगला टिप्स है रोटी के लिए। हम गैस पर रोटी बनाते हैं, वह बहुत ही नुकसान करती है। इस तरह से मिट्टी की पौनी ले लीजिए और इसे सेकने का तरीका मैं आपको बताती हूँ कि इस तरह से एक रोटी को पीछे की तरफ़ से थोड़ा अच्छा सेक के जब हम पलटेंगे और दूसरी रोटी इसके ऊपर रख देंगे तो वो अपने आप ही फूल जाती है और ये रोटी हमें बिल्कुल भी नुकसान नहीं करती है। जब कभी भी दोपहर का टाइम होता है, हमें भूख लगती है तो इस तरह से परवल में चने, प्याज, हरी मिर्ची, धनिया, अमचूर, नमक, मिर्ची, नींबू सब डाल के और खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा और यह खाने में भी बहुत हेल्दी है। फ्रेंड्स कभी कभी क्या होता है कि हमें कोई सब्ज़ी की समझ में नहीं आती है तो थोड़ी थोड़ी सब सब्ज़ी मार्केट से ले आइए और बना लीजिए मिक्स वेज। इसमें मैंने आलू, बीन्स, पत्ता गोभी, फूल गोभी, टमाटर, मटर सब डाली है और देखिए कितनी अच्छी मिक्स वेज बन गई है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।